Hello children, welcome back you all. आज हम कक्षा आठ नई दीपमणिका से लेकर आए हैं कारक व उपपद विभक्तियाँ। जी हाँ, अभी तक मैंने आपको कारक पढ़ाए थे, लेकिन आज मैं आपको उपपद विभक्ति पढ़ाऊंगी। उपपद विभक्ति क्या होती है? अगर हमने उपपद विभक्तियां कर ली तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा समझ लो कारक आ गए। अगर हमें कारक विभक्ति का ज्ञान है और हमें उपपद विभक्ति आ गई तो हमारे कारक ये समझ लो क्लियर ही हो जाते हैं। तो आइए कारक विभक्ति क्या होती है, सबसे पहले हम ये ऊपर दिए हुए इन्हीं को समझते हैं जो दिया हुआ है कि जब शब्दों में कारक चिन्हों के अनुसार विभिन्न विभक्ति लगाई जाती है तब उसे कारक विभक्ति कहते हैं। और उपपद विभक्ति क्या होती है? जब किसी विशेष पद के कारण किसी विशेष विभक्ति का प्रयोग होता है तब उसे उपपद विभक्ति कहते हैं। जैसे मैंने आपको कारक में पढ़ाया कि गत्यार्थक धातुओं में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है, तो यानी कि ये क्या है, उपपद विभक्ति है। मैंने आपको बताया कि प्रति के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है, तो ये क्या है, स्पेशल शब्द आ गया जिसके योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग हुआ। तो अगर कारक में भी इस तरह के शब्द आ जाते हैं तो उसमें हमारी वही विभक्ति लगती है जो बताई जाती है। तो सबसे पहले हम नीचे दिए हुए जो पद हैं जिनके साथ किसी विशेष विभक्ति का प्रयोग होता है उसके बारे में पढ़ेंगे। जैसे द्वितीय विभक्ति के योग में सेव धातु, रक्ष धातु, आजमा रूह चढ़ना, त्रि धातु यानी कि तैरना, गम तथा आ जमा गम, गम मिस जाना और आ जमा गम मिस आना, ठीक है, इन धातुओं के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। और शब्द कौन कौन से हैं? ये उपसर्ग हो गए हमारे प्रति, अनु, उप, अधि उपसर्गों के साथ भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। आगे देखते हैं विना, विना के योग में द्वितीय, तृतीय व पंचमी तीनों विभक्तियों का प्रयोग होता है। परितः चारों ओर, उभयतः दोनों ओर, हा, धिक, समय, निक्षा, प्रति, अधो अधः अव्ययों के साथ द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। मेरे ख्याल से इनके सभी के आपको मीनिंग आते होंगे, शायद मुझे बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि मैंने पहले कारक वाला चैप्टर पढ़ाया हुआ है। नेक्स्ट आया कि तृतीय विभक्ति का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है? सह, साकम, सार्धम, अलम, प्रयोजन, विना, कृतम वह अंग विकार में, यानी कि कोई भी अंग विकार में, यानी कि वह सिर से गंजा है या वह पैर से लंगड़ा है, इस तरह के कोई भी हो। कृतम का मीनिंग होता है के लिए, तो यानी कि यहाँ पे भी अगर कृतम शब्द आ जाए तो तृतीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं चतुर्थी विभक्ति में कौन कौन से शब्दों का प्रयोग किया जाता है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट शब्द है दा, यानी कि यच, देने के योग में। ये कौन कौन सी धातु है? दा, रुच, ध्रुव, स्पृह, कुप, क्रुध आदि धातुओं के साथ चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। बच्चे मैं पहले से ही कह रही हूँ, अगर आपको ये उपपद विभक्तियों वाला चैप्टर क्लियर हो गया तो आपके लिए कारक बहुत ही इजी है, cut off piece of cake उसके समान है, ठीक है। अब इसमें देखते हैं हम शब्द कौन कौन से। नमः, स्वाहा, स्वधा, स्वस्ति अव्ययों के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है। नेक्स्ट आया पंचमी विभक्ति। भय, पृथक्करण यानी कि किसी से अलग हो जाना, अपेक्षा, दूर, प्रमाद यानी कि आलस, प्रभृति, प्रभृति का मतलब होता है से लेकर, आरभ्य शुरू करके, ऋते के बिना, अन्य मतलब दूसरे, और जिससे रक्षा की जाए यानी कि वह, जैसे कि सेंटेंस ले लेते हैं, वह बालक की सांप से रक्षा करता है, तो यहाँ पे पंचमी विभक्ति का प्रयोग हो जाएगा। नेक्स्ट आया हमारा षष्ठी विभक्ति का प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है। स्पर्श सॉरी सदृश, हेतु, स्मृति, संबंध, दूरम, समीपम, अंतः, अंतरे तथा निर्धारण में षष्ठी विभक्ति होती है। क्लियर? अभी हम इसके साथ साथ इनके एग्जाम्पल्स भी देखेंगे, इन इस एक्सरसाइज को भी करेंगे ताकि आपको मैं साथ साथ क्लियर कर दूं। नेक्स्ट एंड लास्ट आया सप्तमी विभक्ति। सप्तमी विभक्ति का प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है? स्नेह धातु के योग में अनुराग हो जाए, अभिलष, कोई भी चीज चाहना, दूरे, अंतिके, प्रवीण, निपुण, चतुर व निर्धारण में सप्तमी विभक्ति होती है। ठीक है, तो आज हम इसके साथ ही इसकी एक्सरसाइज करेंगे ताकि आपको ये क्लियर हो जाए कि किसके साथ कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कोष्टकेषु दत्तेषु शब्देषु उचित विभक्ति प्रयोगम कृत्वा वाक्यानि पूरयत। छात्राः डैश पठन्ति, तो क्या आ जाएगा? कविताम। पहले मैं आपको वर्बली बता देती हूँ ताकि मैं इसको बाद में लिख सकूं फटाफट। डैश लेखान लिखन्ति बालिकाः, डैश विना सुखम न भवति, धर्मम धर्मेण या धर्मात् कुछ भी लिख सकते हो। डैश परितः जलम अस्ति, द्वितीय विभक्ति, नगरम अलम, अलम के योग में तृतीय विभक्ति का प्रयोग कलहेन। बालकः पुस्तकम पठिष्यति, शिशु ओदनम खादति, बालकः गृहं प्रति गच्छति क्योंकि प्रति के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग। रामेण सह सोहन गच्छति, सह के योग में तृतीय विभक्ति का प्रयोग, राम का शब्द रूप चलाएंगे। इसमें एक बात और ध्यान देने योग्य है जो है कि आपको शब्द रूप आने चाहिए। अगर आपको शब्द रूप नहीं आते तो आपकी मिस्टेक हो सकती है। डैश फलानी रोचन्ते, मह्यम फलानी रोचन्ते। क्लियर? तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, कोष्टकेषु दत्तेषु शब्देषु उचित रूपम अनुचित रूपम इति चिन्हेन प्रदर्शन, यानी कि जो राइट है उस पर राइट लगाइए और जो रॉन्ग है उस पर रॉन्ग। अब हमें देखना है कि यहाँ पे मार्गम आएगा या मार्गस्य आएगा उभयता के योग में, तो उभयता के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग, तो राइट वाले पे मैं सर्कल कर रही हूँ तो हमारा राइट वाला हो गया मार्गम।
धनिक है या धनिकाय धनम रोचते। आप ध्यान देना, जो राइट आंसर है मैं उसी को सर्कल कर रही हूँ, बाकी के जो छोड़ दिए वो रॉन्ग है। तो रुच धातु के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग। गुरु है गुरु शिष्याय या शिष्यम प्रश्नम पृच्छति, पृच्छ धातु के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग। स नेत्रेण या नेत्राभ्याम कारण है। अब बच्चे कई बार करते हैं कि ये तो दोनों में तृतीय है तो both are correct, both are correct नहीं हो सकते क्योंकि काना है तो वो एक आंख से होगा, दोनों आंखों से तो वो अंधा होगा। ठीक है, अगर काना वर्ड आए तो आपने राइट आंसर करना है नेत्रेण। क्लियर। नेक्स्ट आया बालिका जनकस्य या जनकेन सह आपणम गच्छति। अब सह के योग में तृतीय विभक्ति का प्रयोग जनकेन। सह कलमेन या कलमात पत्रम लिखती तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? कलमेन, क्योंकि साधन में तृतीय विभक्ति का प्रयोग होता है, राम कलम से पत्र लिखता है। अलम कोलाहलेन, अलम के योग में तृतीय और चतुर्थी दोनों विभक्तियों का प्रयोग होता है, लेकिन यहाँ पे जो अलम है कि झगड़ा बस करो, अलम कोलाहलेन झगड़ा बस करो, तो यहाँ पे तृतीय विभक्ति आएगी। जब पर्याप्त अर्थ में आ जाए कि मेरे लिए यह भोजन पर्याप्त है, तब वहां पे अलम के साथ चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा। राइट। अब आगे आ गया तन्मय देवम या देवाय पुस्तकम यच्छ, यच धातु के योग में यानी कि दा धातु के योग में देवाय चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग। क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं फटाफट। स्थूल पदेषु का विभक्ति किम च कारणम अस्ति। अब ये भी मैं एक बार आपको वर्बली बता देती हूँ फटाफट। स बालिकाई अन्नम धनम च अयच्छत, यानी कि बालिकाएं में चतुर्थी विभक्ति किस कारण से आई। एक तो मैं ये बताना कि बालिकाएं में कौन सी विभक्ति है, चतुर्थी, और किस कारण से आई, दा धातु के योग में थी इसलिए चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ। तो पिता पुत्रम प्रश्नम पृच्छति, पिता पुत्र से प्रश्न पूछता है, तो पृच्छ धातु के योग में पुत्र में कौन सी हो गई, द्वितीय। बाल है पित्रा सह गच्छति, सह के योग में कौन सी हो गई, तृतीया। धनिक है दरिद्राय धनम यच्छति, दा धातु के योग में चतुर्थी। शिष्य गुरुणा सह गच्छति, सह के योग में गुरु में कौन सी हो गई, तृतीया। मह्यम भक्ति रोचते, रुच धातु के योग में चतुर्थी विभक्ति, अस्मत् का शब्द रूप चल रहा है। धिक दुष्टम, धिक के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग। बाल है वृक्षात अपतत, पत धातु के योग में पंचमी विभक्ति का प्रयोग, क्योंकि जब कहीं से अलग हो जाते हैं तो वहां पे पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। पिता पुत्राय क्रुध्यति, क्रुद्ध धातु के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग। तो ये मैंने आंसर लिख दिए हैं। प्रच के योग में द्वितीय विभक्ति, सह के योग में तृतीय, दा के योग में चतुर्थी विभक्ति, सह के साथ तृतीय विभक्ति, रुच धातु के साथ चतुर्थी विभक्ति। ये जो मैंने अंडर रूट किए हुए हैं, अंडर रूट का मतलब होता है धातु, अंडर रूट का मतलब क्या होता है, दा अंडर रूट, यानी कि दा धातु के योग में चतुर्थी विभक्ति। तो मैंने ये क्वेश्चन के आंसर लिख दिए हैं ताकि आपकी वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना बने, क्योंकि बच्चे बहुत जल्दी बोरियत फील करते हैं। लेकिन आप इस छोटी सी वीडियो को ध्यान से सुने तो आपको चैप्टर क्या क्लियर होगा। आप इसके सहयोग से चित्र वर्णन भी कर सकते हैं।
और अनसीन पैसेज में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी और उसके साथ साथ आपको सेंटेंस बनाने में, संस्कृत में अनुवाद करने में और हिंदी अनुवाद करने में भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थूल वर्णै पदैः सह शुद्धम विभक्ति प्रयोगम चिन्हेन प्रदर्शित, यानी कि उचित विकल्प चुनना है। बालक है मात्रा सह आपणम गच्छति। अब आपको आ ही गया होगा कि सह के योग में कौन सी विभक्ति का प्रयोग हुआ, तृतीया। अलम विवादेन, मैंने अभी आपको बताया था कि चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग भी होता है अलम में, लेकिन कहाँ पर, जहाँ पर पर्याप्त अर्थ में हो। विवादेन का मतलब झगड़ा बस करो, तो यानी कि यहाँ पे कौन सी विभक्ति आएगी, तृतीया। ठीक है, तुभ्यम किम रोचते, तो यहाँ पे कौन सी हो गई, चतुर्थी। विद्याहीन जीवनम निरर्थकम, अब यहाँ पे हीन के योग में तृतीय विभक्ति का प्रयोग। गृहात बहि मा गच्छ, तो यानी कि यहाँ पे कौन सी हो गई, पंचमी। कक्षायाम अनुजः चतुर्थमे अस्ति, अब चतुर के योग में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग, चतुर आ जाए, निपुण आ जाए, तो उनके योग में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग। कर्मम विना सुखम नास्ति, विना के योग में द्वितीया, अगर तृतीया या पंचमी दे रखी होती तो हम उसको भी राइट कर सकते थे। रामेण सादृश्य, सादृश के योग में तृतीय विभक्ति का प्रयोग। राइट, नेक्स्ट आंसर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा हमारा, माता पुत्राय आक्रुद्यत, तो यहाँ पे हमारी कौन सी आ गई, क्रुद्ध धातु के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग, पुत्राय। गुरु शिष्येषु स्नेहति, स्नेही धातु के योग में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग। क्लियर हो गया सभी को। नेक्स्ट फटाफट देख लेते हैं। निम्नलिखितानां शब्दानां योगे उचित विभक्ति प्रयोगम प्रदर्शित, यानी कि अब हमें फिर से बताना है कि इसके योग में कौन सी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो सह के योग में तृतीय विभक्ति का, अलम के योग में, अब देखो यहाँ पे चतुर्थी नहीं दे रखा, अगर इसमें दे रखा होता ना प्रथमा चतुर्थी या पंचमी तो हम चतुर्थी लिखते, अब इन्होंने दे दिया तृतीय तो हम तृतीय लिख रहे हैं। प्रति शब्द के योग में द्वितीय, क्रुध धातु के योग में चतुर्थी, रुच धातु के योग में चतुर्थी, दा धातु के योग में चतुर्थी, गत्यार्थक धातुओं के साथ जहां पर भी जाने की बात आ जाए वहां पे द्वितीय विभक्ति का प्रयोग। अंग विकार में मैंने आपको बताया था कि किसी भी अंग में कोई भी कमी हो जाए तो वहां पर तृतीय विभक्ति का प्रयोग। तो ये आपका क्लियर हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट एक और देखते हैं, इसको भी मैं आपको जल्दी जल्दी बता देती हूँ ताकि आपकी वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो जाए और आप इजीली कर सकें। फर्स्ट सेंटेंस है हमारा, पहले इसको पढ़ लेते हैं। स्थूल पदस्य स्थाने कोष्ठकेषु प्रदत्त शब्दयोः उचितम रूपम प्रयुज्य वाक्यानि पुनर्लिखत, यानी कि ये जो पद दिए गए हैं कोष्ठक में दिए गए शब्दों के उचित रूपों का प्रयोग करके हमें वाक्य फिर से लिखना है। तो फर्स्ट सेंटेंस है बाल है मित्रेण सह गच्छति। अब हमें अरुण को यूज करना है और मातृ को, तो इसने क्या किया, बाल है अरुणेन सह गच्छति और बाल है मात्रा सह गच्छति।
ठीक है? तो फ़र्स्ट सेंटेंस हमारा हुआ आवाम विद्यालयम प्रति गच्छावे। तो हम क्या लिखेंगे फ़र्स्ट सेंटेंस? आवाम उपवनम प्रति गच्छावे। और सेकंड सेंटेंस क्या लिखेंगे? आवाम उद्यानम प्रति गच्छावे। यानी कि जो भी वर्ड दिया हुआ है आपको ध्यान रखना है कि प्रति के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग करना है। अब नेक्स्ट सेंटेंस है अलम विषादेन, तो हम क्या लिखेंगे? अलम हसितेन और अलम कलहेन, राइट। अहम वित्रम बिना न गच्छामि, अहम अनुजम बिना न गच्छामि और अहम पित्रा बिना न गच्छामि। अनुजम मतलब छोटे भाई के बिना नहीं जा रहा हूँ। गृहात बहि मा गच्छ, कक्षाया पंचमी क्या हो जाएगी स्त्रीलिंग में? कक्षाया बहि मा गच्छ और नगरात बहि मा गच्छ। तुभ्यम फलम रोचते, अब हमें अस्मत् का यूज करना है तो मह्यम फलम रोचते और तत् से क्या बनेगा? तत् का पुल्लिंग बनेगा, तस्मै फलम रोचते। विद्यालयम उभयतः वृक्षाः सन्ति, नदीम क्योंकि द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होगा, नदीम उभयतः वृक्षाः सन्ति और उद्यानम उभयतः वृक्षाः सन्ति। नेक्स्ट आ गया बालकाय दुग्धम यच, दा धातु आ गई, चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग आ गया, तो निर्धन से क्या बनेगा? निर्धनाय दुग्धम यच और वृद्धाय दुग्धम यच। तो ये मैं अभी लिख देती हूँ। तो ये आपके सेंटेंसेस हैं जो मैंने यहाँ पे राइट कर दिए हैं, आप देख सकते हैं। और ये लास्ट वाला रह गया, ये मैं लिख देती हूँ, निर्धनाय दुग्धम यच।